हेलो लवली लेडीज़, मैं हूं डॉक्टर सुरभि सोलंकी और आप देख रहे हैं मेरा चैनल डॉक्टर सुरभि की प्रेगनेंसी टिप्स। आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूं कि ipill का periods के ऊपर क्या असर पड़ता है, ipill लेने के कितने दिन के अंदर period आ जाना चाहिए और कितनी ड्यूरेशन तक अगर period नहीं आया है तो वहाँ पे प्रेगनेंसी का रिस्क होता है। इसके अलावा और भी कई महत्वपूर्ण जानकारियाँ मैं आपको ipill के बारे में इस वीडियो में देने वाली हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, ipill एक इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव pill है जिसका जो मेन इंग्रेडिएंट होता है वो होता है लिवोनॉर्जेस्ट्रल 1.5 mg की मात्रा में इसमें मौजूद होता है। इस एक गोली को आपको अनप्रोटेक्टेड सेक्स के 72 घंटों के अंदर ले लेना होता है, यानी 3 दिन के अंदर ले लेना होता है, जिससे कि ये प्रेगनेंसी को प्रिवेंट करता है या अवॉइड करता है, प्रेगनेंसी नहीं होने देता है। ये किस तरीके से इसको अचीव करता है, इसके मेनली 3 तरीके होते हैं। पहला तरीका ये कि ये ओवरी में से एग को रिलीज नहीं होने देता है, एग ओव्यूलेशन को रोक देता है, इस तरीके से प्रेगनेंसी प्रिवेंट करता है। दूसरा तरीका जिससे ये रोक सकता है प्रेगनेंसी को वो ये है कि ये वेजाइनल जो म्यूकस होता है, जो सर्वाइकल म्यूकस होता है, उसकी थिकनेस को बढ़ा देता है, उसको और गाढ़ा बना देता है, जिससे कि स्पर्म्स को उससे पेनिट्रेट करके यूट्रस तक एग के पास पहुंचने में दिक्कत होती है, वो क्रॉस नहीं कर पाते उस बैरियर को। तो एक तो ये तरीका होता है जिससे कि ये प्रेगनेंसी को प्रिवेंट कर सकता है। तीसरा तरीका ये हो सकता है कई बार कि इम्प्लांटेशन को ये अवॉइड करता है, यानी कि जो फर्टिलाइज्ड एग और स्पर्म होते हैं उनको यूट्रस की वॉल से चिपकने नहीं देता है। तो इस इन तीन तरीकों से ये गोली जो होती है ये काम करती है और प्रेगनेंसी को प्रिवेंट करती है। अब इसके बारे में जो सबसे महत्वपूर्ण बात है वो मैं आपको बता दूं, क्योंकि आपने क्यों ली है ipill, आप लेते हैं क्योंकि आपको प्रेगनेंसी नहीं चाहिए, प्रेगनेंसी को अवॉइड करने के लिए आप ipill लेते हैं। तो इसके बारे में आपको ये बात जानना बहुत ज़रूरी है कि ipill की जो इफेक्टिवनेस होती है वो 89 टू 90% ही होती है, यानी कि 100% सेफ आप नहीं हैं प्रेगनेंसी से। अगर आपने विद इन 72 आवर्स भी ली है ipill तब भी 10% चांसेस होते हैं इसमें प्रेगनेंसी होने के। तो आपको ipill use करने से पहले ये फैक्ट भी अच्छी तरीके से पता होना चाहिए। और अगर आपने ipill ली है और उसके 3 हफ्ते बाद तक भी आपका period नहीं आया है तो उस केस में आपको एक प्रेगनेंसी टेस्ट वहाँ पे ज़रूर कर लेना चाहिए। अगली चीज़ जिसका आपको ध्यान रखना है वो ये है कि अगर ipill लेने के 3 से 5 हफ्ते के बाद आपको एकदम से पेन स्टार्ट होता है आपके लोअर एब्डोमेन में, साथ में ब्लीडिंग होती है पेन के साथ, तो उस कंडीशन में आपको डॉक्टर के पास ज़रूर जाना है, क्योंकि वहाँ पे कई बार एक्टोपिक प्रेगनेंसी हो जाती है।
यानी कि जो फर्टिलाइज्ड एग है वो यूट्रस तक पहुँचने की बजाय उससे पहले ही फेलोपियन ट्यूब में इम्प्लांट हो जाता है और वहाँ पे प्रेगनेंसी ग्रो करने लगती है। अगर ज़्यादा ग्रो करेगी, जैसे उसका नेचुरल प्रोसेस होता है ग्रो करने का, तो फेलोपियन ट्यूब में इतनी जगह नहीं होती है कि वो प्रेगनेंसी की ग्रोथ के हिसाब से अपने आप को स्ट्रेच कर सके, तो वहाँ पे फेलोपियन ट्यूब जो है वो रप्चर हो जाती है, फट जाती है और काफ़ी ब्लीडिंग होती है और ये एक लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन साबित हो सकती है। इसलिए इसको काफ़ी सीरियसली लेना है इस सिम्टम को और तुरंत डॉक्टर को दिखाना है। तो इस तरीके से दो चीज़ें मैंने आपको बताई जिसका ध्यान आपको रखना है। एक तो तीन हफ्ते के अंदर अंदर अगर period नहीं आता है तो आपको वहाँ पे तुरंत प्रेगनेंसी टेस्ट करके देखना है। तीन से पाँच हफ्ते के अंदर अगर पेन के साथ ब्लीडिंग हो रही है तो आपको डॉक्टर को ज़रूर दिखाना है कि एक्टोपिक प्रेगनेंसी तो नहीं है। तीसरी चीज़ जिसका आपको ध्यान रखना चाहिए वो ये है कि ipill जो होती है ये एक इमरजेंसी कॉन्ट्रसेप्टिव पिल है, इसे केवल इमरजेंसी में ही यूज़ करें। अगर आपका कोई भी कोई भी बर्थ कंट्रोल का मेथड जो आप यूज़ करें हैं वो फेल हो जाता है, उस कंडीशन में यूज़ करिए, इमरजेंसी में यूज़ करिए। इसको रूटीन बर्थ कंट्रोल के मेथड की तरह नहीं यूज़ करना चाहिए। और ख़ासतौर पे जो वुमेन 25 से 45 की एज के बीच में हैं उनके लिए ठीक है, ज़्यादा जो छोटी लड़कियां हैं या टीनेजर्स हैं उनको इसका फ्रीक्वेंट इस्तेमाल नहीं करना चाहिए क्योंकि इसका पीरियड्स के ऊपर भी असर पड़ता है और अगर आप इसको बार बार लेंगे तो उस कंडीशन में ये आपकी ओवरीज पर भी बुरा असर डाल सकती है। इसलिए बिल्कुल भी इसको बार बार नहीं लेना है। इमरजेंसी का मतलब है इमरजेंसी, यानी कि सिर्फ अगर बहुत ज़रूरी होता है तो आप ipill को यूज़ करिए, अदरवाइज़ आप अपना जो रेगुलर मेथड है कॉन्ट्रासेप्शन का वो कोई ना कोई यूज़ करिए। एक और चीज़ होती है, ये ipill जो इस टाइप की इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स होती हैं ये आपको एस टी डीज से नहीं बचाती हैं, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीजेज जैसे कि एड्स वगैरह, इन सब से ये आपको नहीं बचाती हैं। तो बेस्ट तो ये रहेगा कि आप कॉन्डोम्स का इस्तेमाल करें, वो ज़्यादा सेफ है, आपको इन्फेक्शन से भी बचाता है और, और ये प्रेगनेंसी को प्रिवेंट करने के लिए ज़्यादा असरदार साबित हो सकता है। अब हम बात कर लेते हैं कि ipill अगर आपने ली है तो फिर आपके पीरियड्स पे इसका क्या असर पड़ता है। तो देखिए, अगर आपने ipill ली है तो दो बातें हो सकती हैं, या तो आपका period थोड़ा जल्दी आ सकता है या period थोड़ा डिले हो जाता है। तो इसमें कितने दिन का डिले हो जाता है, करीब एक हफ्ते तक आपका period डिले हो सकता है, या फिर हो सकता है कि करीब एक हफ्ते पहले आ जाए जो आपकी एक्सपेक्टेड डेट है period की उससे। तो एक तो ये अंतर आ जाता है आपके पीरियड्स में। दूसरी जो इसमें डिफरेंस आ जाता है आपके पीरियड्स में वो ये है, या तो आपका जो period आएगा ipill लेने के बाद वो नॉर्मल से थोड़ा हैवी आ सकता है या फिर नॉर्मल से थोड़ा लाइट period आ सकता है। तो ये एक और चेंज इसमें हो सकता है ipill लेने के बाद। तीसरी चीज़ जो हो सकती है वो ये है कि थोड़ी बहुत स्पॉटिंग हो सकती है ipill लेने के बाद, यानी कि थोड़ी थोड़ी ब्लीडिंग हो सकती है।
इंटरमेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग जिसको कहते हैं, क्योंकि ये पीरियड की तरह नहीं होती है हैवी ब्लीडिंग, थोड़ी स्पॉटिंग या थोड़ी थोड़ी ब्लीडिंग होती है। अगर ये ब्लीडिंग जो है एक हफ्ते से ज़्यादा कंटिन्यू कर रही है तो उस कंडीशन में आप अपने डॉक्टर को ज़रूर दिखाइए। तो इस तरीके से ipill यूज़ करने का आपके पीरियड्स के ऊपर असर पड़ता है। कुछ और ऐसी इंपॉर्टेंट बातें हैं जो कि आपको पता होनी चाहिए ipill यूज़ करने से पहले। आ, पहला फैक्ट ये कि अगर आपका वज़न ज़्यादा है तो उस कंडीशन में ipill ठीक से आपकी बॉडी पे काम नहीं कर पाएगी। दूसरी चीज़, अगर आपको लिवर या किडनी से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है या फिर कोई ब्लीडिंग डिसऑर्डर है तो उस कंडीशन में आप ipill मत लीजिए, अवॉइड करिए ipill को। अगली चीज़ जो है वो ये है कि अगर आपका कोई मेडिकेशन चल रहा है, कोई दवाइयाँ आपकी चल रही हैं, तो उस कंडीशन में आप अपने मन से ipill मत लीजिए, अपने डॉक्टर से कंसल्ट करिए, उनको बताइए कि आपकी ये ये मेडिसिन चल रही हैं और डॉक्टर की सलाह से ही आप ipill लीजिए। वैसे तो ipill over the counter मिल जाती है, मेडिकल स्टोर पे आप जाएंगे मिल जाती है, डॉक्टर का प्रिस्क्रिप्शन नहीं मांगा जाता है वहाँ पे, लेकिन फिर भी अगर ये कंडीशन है तो आपको कॉशियस रहना चाहिए और अपने डॉक्टर से कंसल्ट करके ही ipill लेनी चाहिए। तो होपफुली ये वीडियो आपको कुछ यूज़फुल लगा होगा, काम का लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं आपसे मिलूंगी अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए।